Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ I A S Hindi के इस बुलेटिन में। मेरा नाम है Atul Jain और आप सभी जानते हैं कि मैं आपके सामने लेकर आता हूं आज के दिन की कुछ इंपॉर्टेंट खबरें। तो अगर आप क्रिकेट फैन हैं या फिर नहीं भी हैं तो भी आपने आईपीएल के बारे में तो जरूर सुना होगा। दो हज़ार आठ में आईपीएल शुरू हुआ था और उसके बाद से ये एक बहुत बड़ा फिनोमिना रहा है और बहुत बहुत एक सफल प्रयोग भारतीय क्रिकेट में रहा है। तो आईपीएल दरअसल क्या है आपको मैं बताई देता हूं, आ, लेकिन उस और उसके बाद उससे संबंधित न्यूज पर मैं जाऊंगा। तो आमतौर पर क्या होता था, भारत में क्रिकेट का खेल बेहद लोकप्रिय हमेशा से रहा है और क्रिकेट के खेल में भारत में एक राष्ट्रीय स्तर पर यह खेल कराया जाता था। यानी कि अगर आपकी भारत की टीम है तो वो किसी दूसरे देश की टीम के साथ खेलेगी, वो पाकिस्तान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, इंग्लैंड के साथ, किसी अन्य देश की टीम के साथ खेलेगी। लेकिन जैसा कि फुटबॉल में यह वाला प्रयोग बड़ी सफलता से हो चुका था कि अगर आप कुछ ऐसे फ्रेंचाइजी लीग की टीम्स बना दें कि भाई अलग अलग जो है निजी उद्योगपति निवेश करके फ्रेंचाइजी लीग खरीद सकते हैं और वो अपनी खुद की टीम, स्वयं की टीम जो है बनाकर आ, उनको उसमें अच्छे से अच्छा टैलेंट जो है, अच्छे से अच्छे खिलाड़ियों को वो खरीद सकते हैं और उसके जरिए अच्छे से अच्छे कोच, अच्छे से अच्छे ट्रेनिंग स्टाफ और उसके बाद उन सभी टीमों के बीच में मुकाबला कराया जाए और एक चैंपियनशिप कराई जाए। तो इस तरह का प्रयोग जो है फुटबॉल में बहुत आम है, हम सभी जानते हैं। इनफैक्ट फुटबॉल में तो आप देखेंगे कि जो सबसे इंपॉर्टेंट फुटबॉल जो माना जाता है, जो फुटबॉल प्रेमी होते हैं वो फुटबॉल के विश्व कप से ज्यादा यूरोपियन लीग वगैरह को देखते हैं, क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि सबसे अच्छी फुटबॉल वास्तविकता में वहीं खेली जाती है। तो दो हज़ार आठ नौ आते आते भारत में क्या किया गया, जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है बी सी सी आई, उन्होंने एक टूर्नामेंट का एक प्रोडक्ट बनाया जिसका नाम है आईपीएल, यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग। तो इंडियन प्रीमियर लीग में क्या किया गया, भारतीय शहरों को केंद्र बनाकर कई सारी टीमों की घोषणा की गई। इन टीमों में कई बार बदलाव भी हुआ है, कुछ टीमों को कुछ भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण हटाया भी गया था, फिर वो वापस आ गई वगैरह वगैरह, वो दूसरी बात है। लेकिन इसके बाद अलग अलग उद्योगपतियों ने ये टीमें खरीदी, अलग अलग लोगों ने। मुकेश अंबानी साहब ने मुंबई की टीम खरीदी, शाहरुख खान साहब ने कोलकाता की टीम खरीदी, हम जानते हैं इन सब चीजों के बारे में। और उसके बाद खिलाड़ियों को, जो जिन खिलाड़ियों को आईपीएल में भागीदारी करनी थी उन सभी की नीलामी की गई और टीमों ने अपने हिसाब से बेहतरीन खिलाड़ियों को खरीदा और उसके जरिए फिर उन लोगों ने धीरे धीरे एक टूर्नामेंट कराना शुरू किया और धीरे धीरे यह टूर्नामेंट इतना सफल होता गया कि आईपीएल जो है वो इस समय विश्व की सबसे धनवान लीग है, सबसे ज्यादा कमाई करने वाली, सबसे ज्यादा धनवान स्पोर्ट्स लीग दुनिया में कोई है तो इस समय वो आईपीएल माना जाता है।
तो आज मैं आपको आईपीएल के बारे में इसलिए बता रहा हूं कि आईपीएल में और भी विस्तार होने की संभावना है। तो saudi arabia की जो सरकार है, saudi arabia की सरकार जो है उसने एक ये इच्छा जाहिर की है कि हम आईपीएल में निवेश करना चाहते हैं। ये उन्होंने एक अपनी इच्छा जाहिर यहां पर की है। तो उनके जो क्राउन प्रिंस हैं, एमबीएस जिनको बुलाया जाता है, मोहम्मद बिन सलमान, मोहम्मद बिन सलमान एमबीएस के नाम से जाने जाते हैं। ये क्राउन प्रिंस हैं, वहां के राजकुमार हैं, लेकिन बेसिकली ये माना जाता है कि saudi arabia का शासन जो है वो एमबीएस ही चलाते हैं। एमबीएस ही वहां पर एक तरह से वहां के प्रमुख नेता हैं। तो एमबीएस जब सितंबर में भारत आए थे तो उन्होंने भारतीय अधिकारियों से इस बारे में बातचीत की कि saudi arabia एक बहुत बड़ा निवेश करना चाहता है आईपीएल में और उसके बदले में वो आईपीएल का एक हिस्सा, आईपीएल का एक अंश का मालिकाना हक प्राप्त करना चाहता है। तो अभी तक जो राइटर्स ने रिपोर्ट छापी है, रॉयटर्स एक कंपनी है उसने अभी छापा है, ब्लूमबर्ग में भी आज ये रिपोर्ट आया है कि saudi arabia ने प्रपोज क्या किया है। saudi arabia ने प्रपोज किया है कि अभी क्या है, आईपीएल पूरी तरह से बीसीसीआई के अंतर्गत आता है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड जो है पूरी तरह से उसके अधीन आईपीएल आता है। और आपने देखा भी होगा कि हमेशा यह कहा जाता है कि भारत जो है वो सबसे शक्तिशाली है क्रिकेट के मामले में, क्रिकेट प्रशासन के मामले में भी। वो भी इसलिए है कि आईपीएल से जो बेहद ज्यादा कमाई होती है वो सारी की सारी बीसीसीआई के पास जाती है, ऑब्वियसली खिलाड़ियों वगैरह के प्रॉफिट के बाद, ठीक है। तो बीसीसीआई को बहुत ज्यादा इससे लाभ मिलता है। तो एमबीएस की सरकार ने ये, यानी कि saudi arabia की सरकार ने क्या प्रपोजल किया है कि हम आईपीएल के लिए एक होल्डिंग कंपनी बना दें, कि आईपीएल के हम शेयर बना दें और आईपीएल का जो हक है, आईपीएल का हक ऐसे ही बीसीसीआई के पास ना रह जाए, एक बीसीसीआई के मालिकाना हक वाली होल्डिंग कंपनी बना दें। क्योंकि अभी आप आईपीएल कैसे खरीदोगे? इकोनॉमिक्स में भाई किसी चीज को खरीदने के लिए उसे खरीदने की व्यवस्था भी तो होनी चाहिए। मतलब आपको अगर, मतलब मान लीजिए मेरे से पढ़ना खरीदना है तो कोई कोर्स भी तो होना चाहिए जिसे आप खरीद पाओ, वरना आप अतुल सर से पढ़ना कैसे खरीदोगे? तो अगर कोई कोर्स है तो आप खरीद सकते हो, कोर्स नहीं है तो आप नहीं खरीद सकते। तो उसी लिए एमबीएस की सरकार ने, saudi arabia की सरकार ने कहा कि आईपीएल को हम क्या कर दें, एक होल्डिंग कंपनी के अधीन कर दें। होल्डिंग कंपनी का मतलब क्या होता है? जो खुद कोई काम नहीं करती। होल्डिंग कंपनी जो होती है बेटा वो केवल बेचने खरीदने के लिए ही बनाई जाती है। बाकी कंपनी कोई काम करती है, कोई उत्पाद बनाती है। जैसे StudyIQ एक कंपनी है, StudyIQ क्या करती है? शैक्षणिक उत्पाद बनाती है। लेकिन होल्डिंग कंपनी ऐसा कोई काम नहीं करती, वो बस किसी चीज के पर मालिकाना हक रखती है और अगर कोई निवेश करना चाहता है तो उस कंपनी का हिस्सा खरीद सकता है। होल्डिंग कंपनी बस इसीलिए बनती है, उसका अपना कोई काम नहीं होता। तो saudi arabia की सरकार ने यह कहा है कि आईपीएल के मालिकाना हक को हम एक होल्डिंग कंपनी को दे दें, और उन्होंने एक जो नंबर अभी सजेस्ट किया है वो ये है कि इस होल्डिंग कंपनी की जो वैल्यूएशन हो वो तीस बिलियन डॉलर के आसपास हो।
यानी कि एक बिलियन कितना होता है? करीब सौ करोड़, करीब तीन हजार करोड़ डॉलर के आसपास एम बी एस ने, saudi arab ने इस समय I P L की वैल्यू लगाई है। तीन हजार करोड़ डॉलर की अगर हम बात कर रहे हैं तो निश्चित तौर पे हम कह सकते हैं करीब ढाई लाख करोड़ रुपए के आसपास का I P L का इन्होंने वैल्यूएशन लगाया है। और इन्होंने कहा है कि पूरे I P L की वैल्यूएशन करीब इतनी रहेगी और इसमें saudi arab जो है, हम जो हैं इस समय, हम क्या चाहते हैं, हम करीब पांच बिलियन डॉलर का निवेश करना चाहते हैं। पांच बिलियन डॉलर यानी कि पांच सौ करोड़ डॉलर का निवेश जो है saudi arab ने कहा है कि हम I P L में करना चाहते हैं। निश्चित तौर पे अगर वो पांच बिलियन डॉलर करेंगे तो करीब एक छठा हिस्सा जो है उनका हो जाएगा I P L का। तो I P L पर मालिकाना हक जो है उसके सोलह सत्रह परसेंट पर saudi arab सरकार का मालिकाना हक जो है वो हो सकता है। पांच बिलियन डॉलर आप जानते हैं पांच सौ करोड़ डॉलर, और अगर हम देखें तो करीब करीब कितना हो गया, करीब पैंतालीस हजार, चालीस पैंतालीस हजार करोड़ रुपए के आसपास हो गया। इतना निवेश वो I P L में करेंगे। उन्होंने यह कहा है कि इस निवेश के जरिए हमारा विजन जो है I P L को लेकर वो इसे और बड़ा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का टूर्नामेंट बनाने को लेकर है कि अभी I P L Bharat में होता है, I P L का जो स्तर है वो सीमित है और वो चाहते हैं कि हम इसको और बड़ा और एक बेहतरीन इवेंट बनाएं जो कि वैश्विक तौर पर खेला जाए, जिसमें वैश्विक तौर पर भागीदारी हो। तो ये saudi arab सरकार ने प्रस्ताव रखा है कि आप I P L को एक होल्डिंग कंपनी बना दीजिए, तीस बिलियन डॉलर के आसपास उसका वैल्यूएशन होना चाहिए और हम जो है पांच बिलियन का निवेश उसमें करेंगे और इस पैसे का प्रयोग करके आप I P L को और उन्नत बना सकते हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक इवेंट बना सकते हैं। अभी तक भारत सरकार की ओर से या बी सी सी आई की ओर से या खेल मंत्रालय की ओर से इस पर कोई टिप्पणी नहीं आई है, लेकिन प्रस्ताव जो है सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है। तो आगे इस पर जो भी होगा, जैसे भी होगा, ये मैं आपको बताऊंगा। निश्चित तौर पे I P L जो है बहुत बड़ी शक्तिशाली एक बॉडी है इस समय दुनिया के क्रिकेट में, और अगर ये डील हो जाती है, इस तरह का निवेश I P L में आ जाता है, तो इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है कि I P L को जो शक्ति है, I P L की जो शक्ति है वो अभी जितनी है उससे कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी। तो आगे हम इस पर नजर रखेंगे, अगर ये डील होती है या इस पर कोई विवाद भी होता है तो वो मैं आपको अवश्य बताऊंगा। चलिए, जाने के पहले मैं आपको जल्दी से बता दूं कि भाई हमारा पी टू आई बैच जो है उसका नया बैच जो है वो आ चुका है और वो शुरू हो रहा है दस नवंबर से। तो अगर आप उससे अब तक जुड़े नहीं हैं तो आप जल्दी से जुड़ जाइए। अब इस बार क्या है, आप देख सकते हैं एजे लाइव कोड अगर आप लगाएंगे, जो कि मेरे नाम पर आधारित है, अगर आप एजे लाइव कोड लगाएंगे तो आपको यह बैच जो है प्राप्त हो जाएगा छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। तो ये कोड लगाना मत भूलिएगा। हिंदी में अगर आप देखते हैं तो आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो दस नवंबर से शुरू हो रहा है, बाइलिंगुअल वाला पंद्रह तारीख से शुरू हो रहा है और इंग्लिश वाला सत्रह तारीख से शुरू हो रहा है। इवनिंग बैच है शाम को छह बजे वाले, पी टू आई है, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा से साक्षात्कार तक आपको पूरी तैयारी जो है इसी बैच में कराई जाएगी, आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो अगर आप अपनी तैयारी को फॉर्मलाइज करना चाहते हैं, ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं, तो तुरंत आप इस बैच से जुड़ जाइए। और बैच से जुड़ने के लिए हमारी वेबसाइट या ऐप पर एजे लाइव कोड लगाकर इस कोर्स को खरीदिए। ठीक है, चलिए और भी कोई प्रमुख समाचार होगा तो वो लेकर मैं आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए और मेरे से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.